हलो स्टूडेंट्स, वेल्कम बैक, हम आगए अपने कावी खंड का नया पार्ट लेकर, क्या है ग्राम शिरी, ये लिखा है सुमित्रा नंदन पंथ जी ने, यहाँ पर ग्राम शिरी में सुमित्रा नंदन पंथ जी ने गाउं की सुन्दरता के बारे में वर्णन किया है, गा हम इसको समझने शुरू करते हैं कि ये हमको क्या-क्या कह रहे हैं इस पार्ट में फैली खेतों में दूर तलक, मकमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवी की किर्णे चांदी कीसी उजियाली जाली तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरत रुधिर है रहा जलकता, शामल भूतल पर जुका हुआ नबका चिर निर्मल नील फलक तो यहाँ पर क्या दिया सबसे पहले हम लाइन पहली सुड़ू करते हैं फैली खेतों में दूर तलक, मकमल की कोमल हरियाली तो अब क्या है वो जैसे उनकी नजर पढ़ती है खेतों की तरफ तो कहते हैं खेतों में बहुत ही मकमल और सुन्दर सी हरियाली चारो तरफ फैली हुई है कोमल कोमल सक्राओ कितना अच्छा लगता तो वही कहारे हैं, जब उन्हों ने वह देखा तो उनको जैसे लगा कि चारो तरफ मकमल का एक चादर हरे रंगा ल्गा बिछाया गया है। प्रकती ने recap चारों तरफ मकमल का कुमल मकमल का कपड़ कैसे होता है। कोमल सा होता है तो उन्होंने बोला कि कोमल कोमल जो है वह मकमल का कपड़ा चादर जैसे लगता प्रकति ने कहीं डाल दिया है अर्था चालों तरफ मकमल की हरियाली फैली हुई है लिपटी जिसमें रवी की किर्णे चांदी केसी उजली जाली तिन केके हरे हरे तन पर तो अब क्या हुआ अब जब सूरज की रोशनी इस हरियाली पर पड़ रही है जब सूरज चमक रहा है तो सूरज की जो चमक है वो इस हरियाली पर पड़ रही है और चांदी की सी जाली बन चाती है मतलब कहीं जैसे ओस की बूंदे पड़ी है तो जह जहां नहीं है वहां नहीं चमकता तो उससे क्या हो रहा कहीं चमक हो रही है कहीं चमक नहीं हो रही है जैसे लगता है एक चांदी सी जाली बनी हुई है जैसे कहीं चमक पड़ रही है कहीं चमक नहीं पड़ रही है जहां जहां चमक पड़ रही है एक चांदी की जाली पड़ हुई है तिनके के हरेतन पर हरित अब क्या तिनका यानि की घास उखा था उस पर उसकी बुंदे पड़ी हुई थी हिल हरित रुधिर है रहा जलक शामर भूतल पर जुका हुआ तो सबसे पहले हम इस लाइन को पढ़ते हैं क्या है छोटे छोटे नए नए पत्ते जहां पर ज पारण क्या हो रहा है जब उनमें से सूरज की रौष्णी पराहित हो रही है जब सूरज जब नया पत्ता खिलता है तो कैसा पतला सा हलका जिल्ली सा होता है तो जब सूरज की रौष्णी उस पर पढ़ती है तो क्या होता है कि वो चमकने उसके आर पार हमको दिखने लगत जैसे लगता है कि नसे हैं उसकी पत्ते की नसे हैं तो जैसे लगता है उसका हरा खून जो है वो चमक रहा है तो यहीं पर दिया है ना हिल हरित रुधिर है रहा जलक और जैसे सूरज की किर्णे उस नए खिले पत्ते पर पढ़ती है और उसके आर पार रोशनी होती है तो उस उसके जो शरीर में है वो हरे रंग का खून प्रवाहित हो रहा है शामल भूतल पर जुका हुआ नब का चिर निर्मल नील फलक और ये जो प्रत्वी प्रत्वी कैसी है प्रत्वी हरे रंग की है कहीं दूसरे रंग की है कहीं भूरे रंग की है तो क्या है वो डार्क कलर की है श्यामल मतलब गाडे रंकी है, तो कह रहा है कि श्यामल जो हमारी धरा है, उस पर जो है चिर निर्मल नील, यानि कि बहुत ही स्वच्च नीला आकाश जो है उसके उपर जुका हुआ है, उसको उपर से कवर करा है। हम जब सामने से ऐसे खड़े हो के देखेंगे, तो सामने चारों तरफ हमें हरियाली दिखाई दी, और उपर से क्या है? आकाश ऐसे करके ढखा होगा, तो जिससे लगता है, कि उसके उपर उसने चादर डाल रखी है, तो क्या यहाँ पर बोला कि इस हर्याली पे मानू ऐसा प्रतीत हो रहा है कि नब ने अपना आचल फैला रखा है रोमांचित सी लकती वसुधा आई जो गेहूं में बाली अरहर सनई की सोने की किड़ किडियां है शो भाशाली उड़ती भीनी तैल रक्त गंद फूली सरसो पीली पीली लो हरित धरा से जहां करही नीलंब की कली तीसी नीली तो अब यहाँ से हम शुरू करते हैं रोमांचित सी लकती वसुधा आई जो गेहूं में बाली मतलब अब जो इस समय धरती है वो बहुत ही खुश है क्यों? क्योंकि जो और गेहूं की बालियां आ गई है जब गेहूं पकता है पहले तो हारा लगता है जब पक जाता है तो कैसे तो उसमें बालियां आ जाती है गेहूं पक जाते है तो वही कह रहे हैं कि इस समय जो प्रतवी है वो बहुत ही प्रसन्न चित है बहुत ही खुश है क्यों क्योंकि जों और गेहुं में बालियां आ गई है अरहर सनई की सोने की किलकलियां है शोभाशाली और क्या हुआ है अरहर पे जो डाल जब आती है ना तो वो पीली-पीली सी हो जाती है जब उसकी डाल होती है तो वहाँ पेड़ पीला हो जाता है तो क्याते हैं जैसे लग रहा है जब अरहर के पक गई है अरहर भी जो है वो पक कर तयार हो गई है कटने के लिए और वो पीली-पीली है जैसे लग रहा है प्रकती ने जो है वो पीले रंग की करधनी बांधी रहा है कि करधनी मतलब कमर में जो बांधी जाती ना उसको करधनी बोलते हैं जैसे लग रहा प्रकतिनी पीले रंग की करधनी बांधी हुई है सोने की करधनी बांधी हुई है और वो छुन-छुन की आवाज आ रही है अब जो पक जाती है तो जब हिलती हावास है तो खड़-कड़-कड़ के आवाज आ रही है तो जैसे लग रहा है कि उसने करधनी बा और उसकी जो पीली पीली सुगंद पीली पीली होके पक्के तयार हो गई है और उसकी जो सुगंद है वो चारो तरफ वातावरण में तैर रही है जैसे कि पानी के उपर तेल तैरता है तो यह नोंने क्या बताया कि वहाँ पर चारो तरफ वातावरण में सरसो की भीनी भीनी स चारो तरफ फैली हुई है लो हरित धरा से जहांक रही नीलम की कली और तीसी पीली और अब क्या है ये जो हरियाली चारो तरफ चाही हुई है उसमें से बीच में नीलम का एक पौधा नीलम के फूल होते हैं तो वो नीलम का एक पौधा और तीसी का एक पौधा उगा हुआ है तीसी के कुछ पौधे और नीलम के कुछ पौधे जो है नीलम फूल के जो उगे हुए है और यही सब नीले नीले दिखाए देने तीसी का जो फूल होता है वो भी नीला होता है तीसी पर उगे हुए नीले नीले फूल रंग रंग के फूलों से रिल मिल हंस रही सखिया मटर खड़ी मकमली पेटियों सी लटकी जीमिया छिपाए बीज लड़ी फिरती है रंग रंग की तितलिया रंग रंग के फूलों पर सुन्दर फूले फिरते ही फूल स्वेम उड़ उड़ वरंतों से वरंतों पर तो अब यहाँ पर हम क्या बोलेंगे रंग रंग के फूल जो है वो खिले हुए है चारो तरफ बहुत ही तरह तरह के रंग के फूल खिले हुए है मगर बीच में ही क्या है मटर की भी बेलें फैली है क्या दिया है ना हंस रही सखियां मटर खड़ी और बीच में जो है वो मटर की बेल फैली हुई है और उसमें से मटर उगाई है तो जब मटर उग आई है तो क्या हो रहा है कि जैसे लग रहा है उनको देखकर उसकी सारी सकिया हस रही है मतलब एक सकी को देखकर दूसरी सकी हस रही है उसको देखके ऐसे पतित हो रहा है कि सहलिया आपस में हस रही है मकमली पेटियों सी लटकी और मकमली मतलब कोमल कोमल और वो हर जगे मकमल पेटियों सी लटकी हुई है जैसे कि किसी ने करधनी बांदी है और उसमें ऐसे से करके हरे हरे रंग की लड़ियां लटकी है पेटी मतलब कमरधनी तो पेटियां बांद कर उसमें लटकी हुई है फूल के चार और मटर की बेल गई है और उस पर मटर लटकी है कि प्रकती ने कर्धनी बांधि और उसमें पर कंपने पेंडर मटर लड़की हो जीमिया चिपाये बीज-चीमिया है उस्वे rif होगा प्दणी पल के उसके अंदर मटल श्यवाइन हो दुट जीमिया नbirth क्ने पल दो ह одно कर दो है梁षंद Episode ही तीं तो तितो जैसे लग रहा है कि वो जो है लड़ियां बिसके अंदर मतर की लड़ियां छिपी हुई है pekt restless open lookin him नेक्स्थfestी एर रंग की तितलिया और चारों तरफ cooking रंग बिरंगी तितलियां उड़ रही हैं रंग रंग के फूलों पर और विभिन रंग के फूलों पर विभिन रंग की तितलियां उड़ रही हैं फूल ही फूल पर स्वेम अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि फूल जो है वही फूल पर बैठे हैं अब रंग बिरंग फूल भी है रंग बरंगी तितलियां भी है तो जैसे लग रहा है फूल स्वेम पर ही बैठे हुए है और ता तितलियां भी फूल सी प्रतीत वरी है और फूल तो फूल है है तो जैसा ऐसा देखने से लग रहा है कि फूल स्वेम फूल पर ही बैठे हुए है उड़ उड़कर वरंतों से व अब रजत स्वण मंजरियों से लद गई आम्रतरू की डाली अब क्या हुआ अब जो है रजत स्वण मंजरी से यानि कि डालियां जो है वो अब आम की बौरों से लद गई है तो उसको कैसे बताया जब बौर आते हैं तो कैसे रहते हैं सफेज सफेज से रहते हैं तो वही उन जो है चान्दी के रंग की रजट मतलब सफेद सफेद मोतियां आ गई है रजट स्वड मंझरी कहीं पर पेली और कहीं पर सफेद रंग की मोतियों से जड़ गई है ऐसा लग रहा है जब बोर आने के कारण आम के पेड की डालियां ऐसे लग रही है कि उनके उपर पीले और जो है सफेद यानि की सोने और चान्दी की मोतियों से जड़ गए हैं हर ज़र रहे ढ़ाक पीपल के पत हो रही कोकिलामत वाली अब क्या हुआ कि अब पत जड़ का समय आ गया अब पत जड़ के समय क्या है पत्ते गिरने लगते हैं अब जड़ रहे हैं ढाक और पीपल के पत्ते गिर रहे हैं और ये सब देखकर कोयल मतवाली होकर खूब सुन्दर गीत गा रही है महके कटहल मुकुलित जामुन अब क्या है जंगल में ज़र भेरी जूली फूले आडू नीबू दामिड आलू गोबी बैगन मूली तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं चारो तरफ जो है पके हुए कटहल की महक आ रही है और जामुन भी अभी अधकच्चे हैं मुकुलित मतलब अभी अधकच्चे हैं पूरी तरह से पके नहीं है तो और जामुन के पेड़ पर जामुन जो है वो अधकच्चे लगे हुए है जंगल में जरबेरी फूली है जरबेरी होती ना छोटे-छोटे से होती है लालाल सी तो जंगल में क्या है जरबेरी की जालियां जो है वो फल गई है उन पे जरबेरियां आ गई है और चारो तरफ विभिन तरीके के फल और सब्जियां लगी हैं तो वो सब्जियां और फल कौन से हैं? आडू, नीबू, अनार, आलू, गोभी, बैगन और मूली तो चारो तरफ आडू, नीबू, अनार, गोभी, आलू और नीबू जैसे फल लगे हुए हैं पीले मीठे अमरोदों में अप लाल लाल चित्तियां पड़ी पक गए सुनेहरे मधुर बेर, आवली में तरू की डाल जड़ी लहक लहक पालक महक महक धनिया, लौकी और सेम फली फैली मकमली टमाटर हुए लाल, मिर्चों की बड़ी हरी थैली तो अब यहां क्या कहते हैं, पीले मीठे अमरोदों में मतलब अब क्या हैं, अमरोदों के पेड़ों में जो अमरोद लगे हैं वो जो पीले हैं और मीठे हैं, उन पे क्या हो गया है लाल लाल की चत्तियां पड़ गई हैं और ये चीज़ बता रही है कि अमरूद अब पक कर तयार है खाने के लिए तो मीठे मीठे अमरूद में पीले रंग की चित्तियां पड़ गई है और अब वो खाने के लिए तयार है आवली के तरू की डाल जड़ी और आवले के पेड़ पर आवला फल गया है और ऐसा लग रहा है वो जैसे फल जाता है तो आवला तो गोल गोल होता है चुटा चुटा सा तो आवले की डाली जब फल गयी तो जैसा लग रहा है कि उसकी डाली को किसी ने मोतियों से जड़ दिया है हरी हरी मोतियों से हलके हरे रंकी मोतियों से किसी ने आवले की पेड़ की डालियों को जड़ दिया है लौकी और सेम फली फैली और चारो तरफ लौकी की बेल और सेम फली की बेल फैली हुई है और उसमें लौकी और सेम लग चुकी है मकमली टमाटर हुए लाल और जो कोमल कोमल से जो टमाटर थे जो हरे हरे से अब वो लाल हो गए कोमल कोमल टमाटर क्या है वो पक कर लाल हो गए है मिर्चों की बड़ी हरी थैली और मिर्चों की पौधों पर मिर्च जो है वो लदी हुई जैसे लग रहा है कि एक थैली जो है पेडों पर लटकी हुई है चारो तरफ मिर्च ऐसी पहली हुई जैसे लग रहा है चारो तरफ मिर्च की थैली लटकी हुई है बालू के सापों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती सुन्दर लट्ती सर्पत छाई तटपर तरबूजों की खेती अंगुली की कंगी से बगुले कलगी सवारते हैं कोई तेरते जल में सुर्खाब पुनिल पर मगरैठी रहती सोई तो अब यहाँ पर क्या हुआ अब जो है ना क्या हुआ जो जैसे ताला बला बोता है तो वहाँ पर बालू फैली रहती है ना तो वहाँ बालू जो फैली हुई है उसका चित्रन कर रहे हैं क्या दिया बालू के सापों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती सुंदर लगती सर्पत च्छाई तो क्या हुआ है जब उस पर बालू पड़ी हुई है तो बालू पर जो है न ऐसे से करके निशान बने हुए पर अभी कोई साप लहरा कर गया है गंगा की सतरंगी रेती अच्छा मतलब वो गंगा की जो रेती है उस पर मानू ऐसा बालुज रेती है उस पर क्या लग रहा है सुन्दर लगती सर्पत च्छाई यानि कि जब उस पर सूरज की किर्णे पड़ रही है तो वो और चमक रही ह तो ऐसा लगता है वो चमक रही है तो बहुत जादा चमकने लगती है तट पर तरबूजों की खेती अंगुली में कंगी से बगुले कलगी सवारते हैं कोई और तट पे पास में ही क्या है गंगा के तट के किनारे ही वहीं पर तरबूजों की खेती होती है तो वहाँ पर चारो तरब तरबूजे फैले हुए हैं अंगुली की कंगी से बगुले कलगी सवारते हैं और वहीं पर बगुले जो हैं वहीं पर खड़े हुए हैं और अपनी पैर है पैर से अपनी कलगी को सवार रहे हैं ऐसे से करके सवार रहे हैं तो जैसे लग रहा है कि कंगी से अपनी कलगी को जाड रहे हैं तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मग रैठी रहती सुई तो अब क्या है जो जल तैर रहा है अब गंगा के नदी का जो जल तैर रहा है उस पर जो है सुरखाब और पुलिन पक्षी तैर रहे हैं मतलब उस पर तैर के मजा ले रहे हैं पक्षियों के नाम होते हैं ये सुरखाब और पुलिन पक्षी जो है उन पर तैर रहे हैं और मग रैठी रहती सोई और पास में ही मग रैठी पक्षी जो है वो सोई हुई है मग रैठी भी पक्षी का नाम है वो क्या है वो पास ही तट पर सोई हुई है हंस मुक हरियाली हिम आपत सुक से अलसाय से सोए हैं भीकी अंधियाली में निशी के तारक स्वपनों में से सोए हैं मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम जिस पर नीलब नब अच्छादित निरुपम हिम पात से हिमांत से सिगंध शांत निश सोभा से हरता जन्मन अब इन्होंने क्या बोला है हसमुक हरियाली हिम आपत सुक से अलसाय सोए हैं और क्या है ये जो सारी हरियाली है अब क्या है शरद रितु आई सर्दियों का मौसम आ गया उने सारी रितूं के बारे में समझाया तो इस रितू में उने क्या बोला आखरी में शरद रितू के बारे में समझाया तो अभी क्या बोल रहे हैं कि शरद रितू आ गई है और सर्दियों की सुभा में जो है हर याली वो अलसाई सी सोई होने का सुख ले रही है मतलब सुभा की बूंदे हर जगह पड़ी हुए है और तारे क्या है वो अलसाय से सवपनों में खोई हुՈ है। मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम और जैसे लग रहा है कि कोई एक डिब्बा जिसमें खूब सारे हीरे जवारात रखें वो ऐसा चमक रहा है क्यों चमक रहे हैं? रात में कहीं हर जगे लाइट जलती है कहीं दिया जल रहा है कहीं कुछ जल रहा है तो जैसा लग रहा है किसी ने कोई डिबबा खोल दिया है और चारों तरफ हीरे जड़ित हीरे चांदी के जो सिक्के हैं वो चमक रहे हैं जिस पर नीलब लब आंचातित और इस डिब्बे पर क्या है नीले रंग का जो आकाश है उसने अपना साया फैलाया हुआ है और इस ठंडी सी रात में जो है वो पूरा गाव और उसके लोग जो है वो बहुत शांती से सोकर इसका सुख प्राप्त कर रहे हैं तो इस तरीके से हमने ये पाठ आपको पूरा किया बताया कि ये क्या क्या हमसे कह रहा है इसमें सुमित्रा नंदन पंथ जी ने पूरे चैप्टर में हर एक रितू में कैसा कैसा परिदर्श रहता है ये आपको समझाया आपको आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा इसके प्रशुत तर लेकर हम आपके पास थोड़ी देर में उपस्तित होते हैं ये नहीं वाई